साइबर ठगी का नया तरीका OTP बताएं ना बताएं एकाउंट हैक और पूरी रकम गायग अब तक साइबर ठग किसी ना किसी वहाने OTP पूछ का लोगों के खाते साफ कर रहे थे लेकिन अब बगेर OTP पूछे ही खातों में सेंध लगा रहे हैं यही नहीं वो अपने शिकार को पहले ही फोन करके बताते हैं कि उसका खाता हैक किया जा रहा है कुछ ही सेकंड में खाते में बैलन्स शुन्ने होने का मैसेज भी मुबाइल पर आ जाता है साइबर एक्सपर्ट भी अभी पता नहीं लगा सके हैं कि बगेर OTP बताए साइबर ठग आखिर कैसे खाता हैक करने में काम्याब हो रही है साइबर पुलिस के मताबिक ठगी का ये तरीका इसी महीने शुरू हुआ है और हाल ही में तावर तोड वार्द आते हुई है साइबर ठाने में 15 दिनों में ही इस तरह के करीब 6 मामले सामने आचुके हैं साइबर ठग अपने शिकार को उसके खाते से रकम निकालने से पहले या बाद में फोन करके इसकी जानकारी भी देते हैं साफ साफ बताते हैं कि वो ठग हैं और उन्होंने उसका खाता हैक कर लिया है कुछ ही पलो में जब मोबाइल पर मैसेज शूनने बैलनस हो जाने का मैसेज पहुचता है तब कहीं लोगों को उनकी बात पर यकीन आता है मैसेज के बाद शुरू होता है ठगों का असली खेल मोबाइल पर खाते का बैलन्स शून्ने होने का मैसेज आते ही किसी के भी होश ओड़ जाते हैं ज्यादा तर लोग ठगों के आगे अपनी रकम वापस कर देने के लिए गिरगड़ाते हैं और यहीं से ठगी का असली खेल शुरू होता है ठग उसे कुछ रकम वापस करने का जहांसा देकर मोबाइल पर आने वाला OTP बताने को कहते हैं OTP बताते ही ठगों का काम पूरा हो जाता है और खाते से निकाली गई रकम ठगों के खाते में ट्रांसफर हो जाती है OTP ना बताने पर खाते में वापस लोट सकती है रकम साइबर थाने के इंस्पेक्टर अनिल कुमार के मुताबेक ठग लोगों का खाता है कर उसमें मौजूद रकम की FD बनवा लेते हैं शातिरपन ये है कि ये एक ही दिन के लिए बनती है लहाजा उसी दिन या कुछ घंटे बाद उसकी अवधी पूरी हो जाती है ऐसे में ठग के पास अपना खेल पूरा करने के लिए अधिकतम 12 घंटे होते हैं वो खाता धारक से OTP पूछते हैं और OTP मिलते ही FD से रकम सीथे अपने खाते में ट्रांसफर कर लेते हैं OTP ना बताने पर रकम ठग के खाते में नहीं जा सकती आपको बता दे कि OTP पता ना चलने पर खाते से निकाली गई रकम बैंक की पारकिंग जेल में पड़ी रहती है समय रहते शिकायत की जाए तो इसे वापस खाते में लाया जा सकता है साइबर ठगी के ऐसे केस करीब 15 दिनों से सामने आ रहे हैं हैकर्स खाते से रकम निकाल कर एक दिन के लिए FTP बनवा लेते हैं फिर कुछ रकम लौटाने का जहांसा दे कर खाता धारक से OTP पूछ लेते हैं OTP ना बताने वालों की रकम बच जाती है लहाजा किसी विदशा में अपना OTP किसी को ना बताएं और साइबर ठगी से सावधान और चौकन ना रहें ब्यूरो रिपोर्ट पंजाब के स्रेट